के शायकीन दुबई के burj khalifa के आगे इंतज़ार करते रहे कि pakistani परचम, सब्ज़ हिलाली परचम को लहराया जाएगा burj khalifa के बिल्डिंग के अंदर। तो गाइस देखा गया, लेकिन burj khalifa में pakistan का परचम नहीं लहराया गया। गाइस ठीक एक दिन के बाद, 24 घंटे के बाद 15 अगस्त होती है, वहाँ पर india का झंडा लहराया जाता है। गाइस इसके अलावा बात करता जाऊँ तो गाइस यूएसए, यूके, कनाडा, रशिया जैसी कंट्रीज भी india के 15 अगस्त को सेलिब्रेट कर रही हैं। हमारे क्यों नहीं कर रही दुनिया, हमारा बैकआउट क्यों हो रहा दुनिया से? इन सब सवाल के जवाब लूंगा। हम भी यूएसए भी मनाएगा, उसके बाद सर रशिया भी, सर ऑस्ट्रेलिया भी, पूरी बड़ी बड़ी कंट्रीज india के साथ शरीक हो रही हैं और हमें सौतेली माँ की तरह अलग किया जा रहा है। क्या वजूहत है
सर? उसकी वजूहात सिर्फ ये एक ही है कि जनाब तकरीबन छिहत्तर साल होने जा रहे हैं, मुझे आप एक इंसान का नाम बता दें जिसने अपनी आवाम के लिए कुछ, अपने मुल्क के लिए कुछ किया हो।
वजूद था हमारा, अब वजूद कोई नहीं है। अब दुबई जैसे भी हमें लिफ्ट नहीं करा रहे, हमारा झंडा ही नहीं लहराया उन्होंने, कुछ हमें रिस्पॉन्स ही नहीं दिया, कुछ समझा ही नहीं। इस काबिल भी नहीं है कि दुबई जैसे जो है ना वो हमें लिफ्ट ना कराएं।
मुझे modi साहब जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनके, तो मुझे उनकी ना एक तकरीर मेरे सामने आई मोबाइल पे, उन्होंने कहा यार मुझे आपसे जंग नहीं करनी, आप क्या समझते हैं मैं आपसे जंग करूंगा, आप पहले इस काबिल हो जाएं।
भी होश करने की ज़रूरत है या नहीं है कि india के साथ जो टूटे रिश्ते हैं वो जोड़कर हालात बेहतर कर लेने चाहिए या नहीं?
ज़्यादा बेहतर है जी उनके साथ दोस्ती से चलें, कोई फ़ायदा नहीं है लड़ाई में, कोई फ़ायदा नहीं है दुश्मनी में। जो भी डिस्प्यूट है ना उनको बैठ के हल कर लेना चाहिए।
कहें कि जनाब हम कश्मीर बचा लें, ओ भैया पहले pakistan बचाओ। pakistan का मतलब है अपनी आवाम को बचाओ। आप pakistan pakistan कर रहे हो, what is this pakistan?
कोई कौम का मफाद छुपा हुआ है, अगर india के साथ सुलह हो जाए तो क्या हो जाएगा? आ, हमारे तो हालात बेहतर हो जाएंगे ना दोनों मुल्कों के।
जी जी हालात बेहतर हो जाएंगे, कुछ लोगों की नौकरी खत्म हो जाएगी भाईजान।
फिर पॉलिटिशियन क्यों नहीं होने दे रहे?
इजाज़त दें।
<laughs> गाइस देखा, इशारतन इन्होंने बता दिया कि कुछ लोगों की नौकरी खतरे में आ जाएगी अगर हमारे और हमारे पड़ोसियों की सुलह हो जाती
है। हम तुम्हारे साथ हैं। मैं अपनी फ़ौज को ये कहना चाहता हूँ, अगर वो चाहे तो हमारी ये जो अवाम इस वक्त खड़ी है, अगर pakistan के लिए वो लड़ना चाहे तो हम अब लड़ने को तैयार हैं। जब हम यहाँ से चले गए फिर हम उनके गुलाम हो जाएंगे।
सर अब अब लड़ना नहीं है सर, अब हमने हाँ। हमने लड़ना नहीं, अब सर हमने पीस कायम करनी है सर। इसी जज्बात की वजह से आज हम रोड पर आए हुए हैं।
खड़ा होकर आपको पता है ये जो मैसेज आप अभी दे रहे थे ना कि टेक्नोलॉजी में मुकाबला करते हैं, ये modi साहब ने तकरीबन आज से चार पाँच साल पहले दिया था, लेकिन इनको फिर भी शर्म नहीं आई। कर दो
गाइस ये देख सकते हैं आप कि अब शोर आ गया पब्लिक को। गाइस मेरी बातों का यहाँ पर जो मैं बातें कर रहा था और जितनी मेरी मेहनत थी वो रंग ले आई है। अब इनको समझ आ गई है कि हमारा दुश्मन modi नहीं है, हमारा दुश्मन india नहीं। बारह बजे रात को बारह बजे pakistani सारे मिलकर burj khalifa के सामने इंतज़ार करते रहे, अभी pakistan का परचम लहराएगा burj khalifa में, लेकिन नहीं लहराया गया। आज की डेट की अगर हम बात करें पंद्रह अगस्त की, india के india का flag को लहराया गया ना सिर्फ यूएई के अंदर सर, यूएसए, कनाडा, दुनिया के हर हर मुल्क के अंदर जहाँ जहाँ इंडियंस हैं वहाँ वहाँ पर सेलिब्रेशन की गई, पंद्रह अगस्त को मनाया गया। सर क्या वजूहात है कि दुबई जैसी कंट्री, वो जिसे हम मुसलमान ब्रदर्स कहते हैं, यूएई जैसी, सऊदीया जैसी कंट्री भी हमारा बाइकआउट करती आ रही है, पाकिस्तानियों को खाते में नहीं ले रही, इंडिया की जे जे होकार हो रही है हर तरफ, क्या वजूहात है सर?
मेरा ख्याल तो यही है कि हमारी हुकूमत जो है ना वो नाकाम है इस वक्त, जो भी हुक्मरान है, और ये एक तरह से नाकाम रियासत बन चुका है। देखिए, अगर आपके नुमाइंदे, आपके हुक्मरान स्ट्रांग हो गए, कहीं जाके दुनिया में किसी फोरम पे किसी फोरम पे बात करेंगे, अब मैं नाम नहीं ले सकता उनका, कासिम के अब्बू भी बड़े अच्छे थे, उन्होंने जाके अक़वाम मुत्तहिदा में ऐसा पैगाम दिया पूरे मुसलमानों को कि तमाम आलम मानता था उनकी बात, और वो कहते थे कि यार इन्होंने इस्लाम की बात की है।
जी जी।
कोई वजूद था हमारा, अब वजूद कोई नहीं है। अब दुबई जैसे भी हमें लिफ्ट नहीं करा रहे, हमारा झंडा ही नहीं लहराया उन्होंने, कुछ हमें रिस्पॉन्स ही नहीं दिया, कुछ समझा ही नहीं। इस काबिल भी नहीं है कि दुबई जैसे जो है ना वो हमें लिफ्ट ना कराएं। ये अब आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इस वक्त हमारी इंटरनेशनल लेवल पे क्या रिप्यूट है, क्या बाहर के ममालिक हमें समझ रहे हैं और क्या हमारी हैसियत है, हमारी क्या वैल्यू है। ज़ीरो है हम।
क्या इन सिचुएशंस के अंदर देखते हुए क्या हम मुकाबला कर सकते हैं भारत का? हम हर हर मामले के अंदर, हर चीज़ के अंदर भारत को ज़रूर इन्वॉल्व करते हैं। अगर अब बात करेंगे डिफेंस डिफेंस एरिया के अंदर, डिफेंस के वेपन्स के अंदर हम कहते हैं कि भाई हम इंडिया से बड़े स्ट्रॉन्ग हैं। क्या हम वाकई में ही उनसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हैं? अगर हम बात करें मईशती तौर पर, दुनिया की पांचवी बड़ी मईशत बन गई इंडिया। क्या हमें होश के नाखून लेने की ज़रूरत है या नहीं है? अभी होश करने की ज़रूरत है या नहीं है कि इंडिया के साथ जो टूटे रिश्ते हैं वो जोड़कर हालात बेहतर कर लेने चाहिए या नहीं?
ज़्यादा बेहतर है जी उनके साथ दोस्ती से चलें, कोई फ़ायदा नहीं है लड़ाई में, कोई फ़ायदा नहीं है दुश्मनी में।
हाँ जी, बिल्कुल सही बात है,
जो भी डिस्प्यूट है ना उनको बैठ के हल कर लेना चाहिए, लड़ाई से कोई फ़ायदा नहीं होता।
सही बात है।
और देखें, उन्होंने अपनी फ़ौज बनाई है, हमने भी अपनी फ़ौज बनाई हुई है, और इतने पैसे उसके ऊपर ज़ाया कर रहे हैं, इतने वेपन ख़रीदने के लिए इतनी इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, कोई फ़ायदा नहीं है।
हाँ जी, हाँ जी, ज़ाया कर रहे हैं।
इसकी बजाय अमन के लिए कोशिश करें और ऐसे काम करें जिसका इंसानियत को फ़ायदा हो, ह्यूमैनिटी को फ़ायदा हो, हमारे प्लेनेट को फ़ायदा हो, ना कि हम इसे डिस्ट्रॉय करने में लगे हुए हैं।
हाँ जी, सही बात है। सर हमारे पॉलिटिशियंस तो कहते हैं कि कोई भी हर हालात में हमारी इंडिया के साथ सुलह नहीं हो सकती, हम उनसे बात नहीं करेंगे सुलह के बारे में। क्या कहना चाहेंगे, क्या इसमें किसी कौम का मफाद छुपा हुआ है? अगर इंडिया के साथ सुलह हो जाए तो क्या हो जाएगा? आ, हमारे तो हालात बेहतर हो जाएंगे ना दोनों मुल्कों के।
जी जी, हालात बेहतर हो जाएंगे, लेकिन लेकिन कुछ लोगों की नौकरी ख़त्म हो जाएगी भाईजान।
तो फिर पॉलिटिशियन क्यों नहीं होने दे रहे?
इजाज़त दें।
<laughs> गाइस देखा, इशारतन इन्होंने बता दिया कि कुछ लोगों की नौकरी खतरे में आ जाएगी अगर हमारे और हमारे पड़ोसियों की सुलह हो जाती है। चलते हैं किसी और की तरफ, उनकी राय लेते हैं। आइए मेरे साथ। जी अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम अस्सलाम।
जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं कब से क्या?
सर मैं यही कहना चाह रहा हूँ कि पिछले अठारह बीस साल हो गए हमें लाहौर में रहते हुए।
जी
एक टाइम था जब हम अपने घर का किराया भी इजीली देते थे, घर का किचन भी बड़ा आसान चलता था।
जी
तो खान साहब के दौर में भी मेरे पास शॉप थी जो मैं कर रहा था, मेरी पेंसिल रेजर शॉर्पनर स्टेशनरी की शॉप थी।
जी जी जी।
जब से ये आए फिर ऐसा हुआ कि दुकान जो थी मेरे हाथ से जो जाना शुरू हो गई। आहिस्ता आहिस्ता मेरे पे तीन चार किराए चढ़े और मेरे मालिकों ने मुझसे खाली करवा ली। अब मैं वो सामने रोड के ऊपर खड़ा हूँ और पैंटें सारा दिन लोगों को दिखाता हूँ क्या आएँ और मेरे से ख़रीद लें। मैं सिर्फ इतना कहूँगा कि तुफ़ है उन लोगों पर जिन लोगों ने हमें यहाँ तक पहुँचाया। आप पीस की बात कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात है, लेकिन पीस की मैं और आप बात कर सकते हैं, जिनको करनी चाहिए उनको शर्म ही नहीं आती, वो कैसे करेंगे? मैं यहाँ खड़ा होकर आपको पता है ये जो मैसेज आप अभी दे रहे थे ना कि टेक्नोलॉजी में मुकाबला करते हैं, ये modi साहब ने तकरीबन आज से चार पाँच साल पहले दिया था, लेकिन इनको फिर भी शर्म नहीं आई। कर दो। मुझे ये बताएं कि हम कहाँ जाएंगे?
गाइस ये देख सकते हैं आप कि अब शोर आ गया पब्लिक को। गाइस मेरी बातों का यहाँ पर जो मैं बातें कर रहा था और जितनी मेरी मेहनत थी वो रंग ले आई है। अब इनको समझ आ गई है कि हमारा दुश्मन modi नहीं है, हमारा दुश्मन india नहीं है, हम अपने दुश्मन खुद बने हुए हैं। अब इनको समझ आ गई है। सर आप मुझे बताएं कि अगर हम आज india के साथ जंग लड़ते हैं या चार जंगें हम पहले लड़ चुके हैं, फ़ायदा हुआ कुछ?
ना तो फ़ायदा होगा, और अब की जंग अगर होगी ना तो मेरे जैसे पीछे हाथ बांध के खड़े होंगे, साथ नहीं देंगे, क्योंकि मुझे पता है कि जो मेरे बच्चों की रोज़ी रोटी छीनी गई है ना, जो लड़ रहे हैं उन्हीं की वजह से है।
सर क्यों नहीं देंगे?
ये तकलीफ दह बातें हैं, मुझे उठा लेंगे, मुझे मार देंगे, अल्लाह अल्लाह के घर तो जाना ही जाना है एक ना एक दिन, हर बंदे ने जाना है, उठा लें मार दें, बच्चे भी बाद में भूखे मर जाएंगे, कोई मसला नहीं, लेकिन मैं अपने दिल की भड़ास निकालने की कोशिश की है आपके सामने आके।
बिल्कुल बिल्कुल सही। मैं आगे चलूंगा, आगे। अस्सलाम वालेकुम। एक मिनट बात सुने, बात तो सुने यार, एक तो कोई बात भी नहीं कर सकता। बात करने का पर्पस ये था कि इसके बरक्स चौदह अगस्त को नहीं लगाया गया, लेकिन पंद्रह अगस्त को india का झंडा वहां पर लग गया। क्या वजूहात है कि क्या हमसे ज़्यादा वो india के करीब है? क्या वजूहात है कि india ने सिर्फ पंद्रह अगस्त को, सिर्फ दुबई ने नहीं सर, बड़ी बड़ी कंट्रीज यूएसए ने डिक्लेयर कर दिया था कि भाई पंद्रह अगस्त मेरे भी इंडिपेंडेंस नेशनल डे होगा, हम भी यूएसए भी मनाएगा। उसके बाद सर रशिया भी, सर ऑस्ट्रेलिया भी, पूरी बड़ी बड़ी कंट्रीज india के साथ शरीक हो रही हैं और हमें सौतेली माँ की तरह अलग किया जा रहा है। क्या वजूहात है
सर? उसकी वजूहात सिर्फ ये एक ही है कि जनाब तकरीबन छिहत्तर साल होने जा रहे हैं, मुझे आप एक इंसान का नाम बता दें जिसने अपनी आवाम के लिए कुछ, अपने मुल्क के लिए कुछ किया हो। जब तक आप अपने मुल्क के लिए कुछ नहीं करेंगे, बाहर वाले भी आपका कहना नहीं मानेंगे, आपको कुछ नहीं समझेंगे। उन्होंने अब पिछले साल की बात कर रहे हैं, झंडा लहराया गया, इस बार नहीं लहराया। आप मुझे ये बताएं कि आपकी हुकूमतें कितनी बदल चुकी है, किसके नाम की झंडा लहराना चाह रहे हैं आप? किस pakistan की बात कर रहे हैं आप? उस pakistan की बात कर रहे हैं जहाँ पे गरीब आदमी रो रहा है और अमीर आदमी चिल कर रहा है।
उसकी बात कर रहे हैं जिसके पास गरीब के पास खाने के लिए पैसा नहीं है, और आप पाकि बाहर झंडा लहराने की बात करें। बाहर वाले तो हमें आप यकीन माने कि कुछ भी नहीं समझते। हम लोग तैयार हो गए हैं, इतने तैयार हो गए कि हम लोग, हमारा दिल कर रहा है कि बस हम चले जाएं, वहाँ पे हम डॉलर कमा लें और हमें बेशक कुत्तों की तरह जलील करें, जो मर्जी करें, पर हमारे बच्चे ना भूखे मरे। सर झंडे की बात कर रहे हैं, झंडा ये लहराया जा रहा है कि वो कुछ नहीं मान रहे pakistan को। पूरी दुनिया में मैं नहीं समझता कि pakistan को कोई भी कह रहा है, सिवाय सिर्फ जो मुसलमान है, जो महबूब वतन है, वही सिर्फ कह रहे हैं जी pakistan जिंदाबाद। बाकी जो pakistan में बैठे हैं ना, वही कह रहे हैं अल्लाह पाक या हमें pakistan की आज़ादी के लिए हमें जो पैदा किया था या हमें मार दिया जाए, तो या फिर हमें जो है ना किसी की ग़ुलामी में दे दिया जाए, हमें कबूल है। हमें ऐसी आज़ादी बिल्कुल नहीं चाहिए जो हमारे बीवी बच्चों के लिए, हमारे अपने लिए, हमें लिए काम जो है ना किसी किस्म का भी हमें कोई रिलीफ नहीं मिला। आप अब छिहत्तर साल की बात कर रहे हैं, आप यकीन माने कि इन दो सालों में जो हो चुका है ना pakistan में, मेरे ख्याल से कि मुझे रोना आ जाता है कि जब मैं देखता हूँ ना तो वो शाम को भला क्या सोच रहा होता है कोई भी गरीब आदमी कि जनाब मेरे बच्चों के पास खाने के लिए पैसे नहीं, अब मैं क्या करूँ, या ख़ुदकुशी करूँ या मैं घर जाऊँ, क्या करूँ। फिर हमारा झंडा तो फिर इसी तरीके से लहराया जाएगा कि रोज़ाना खुदकुशियाँ हो रही हैं, रोज़ाना कोई रिक्शे वाला अपने आप को अपना ख़त्म कर रहा है, कोई गरीब आदमी। अब तो हमारी जो माएँ बहनें हैं ना, वो रोड पे आके ना अपनी चादर उतार के ना वो कह रही हैं कि भाई बस माफ़ी, अब हमें जो मर्जी हमारी इज्जतें पामाल कर लें, पर मेरा ये बच्चा भूखा नहीं सोना चाहिए। क्या हमारे हुक्मरान को ये नज़र नहीं आता? आज हमें ये नज़र आ गया burj khalifa पे झंडा नहीं लहराया गया। अरे pakistan में तो लहरा के दिखाओ, जब तुम pakistan में नहीं लहराओगे तो burj khalifa की ऐसी की तैसी कि वो तुम्हें लहराएगा।
एक सवाल यहाँ पर पूछूंगा, हम हर हाल में india के साथ कंपैरिजन करते हैं, अपने डिफेंस हालात, अपने हर चीज़ को कहते हैं कि भाई हम उनसे अफजल हैं। सर मैं बताना चाहूँगा, जिस तरह से वो स्पेस टेक्नोलॉजी के अंदर ग्रो कर रहे हैं, जिस तरह से वो अपनी इकोनॉमी को लेकर स्ट्रॉन्ग कर रहे हैं, हमने कल आज़ादी के टाइम हमने देखा होगा बाजे लेकर गलियों में घूमकर pakistan जिंदाबाद के नारे के अलावा इस मुल्क को हमने क्या दिया है? क्या मुकाबला कर सकते हैं हम इस तरह, इस तरह से जिस तरह के हालात मुल्क के अंदर हो रहे हैं, india जिस तरह के पांचवी बड़ी मईशत बन रहा है। आज narendra modi की वो तकरीर थी पंद्रह अगस्त को, उन्होंने कहा कि भाई अगर मेरे पाँच साल मजीद आए तो मैंने पांचवी मईशत बना दी, अब थर्ड भी बनाऊंगा। क्या कहना चाहेंगे?
सर मुझे modi साहब जो प्राइम मिनिस्टर हैं उनके, तो मुझे उनकी ना एक तकरीर मेरे सामने आई मोबाइल पे, उन्होंने कहा यार मुझे आपसे जंग नहीं करनी, आप क्या समझते हैं मैं आपसे जंग करूंगा, आप पहले इस काबिल हो जाएं, पहले सबसे पहले आप मुझे मुताजना कर लें कि आपकी अवाम आपके साथ है या नहीं।
हाँ जी
जिस दिन आपकी अवाम आपके साथ होगी फिर उस दिन मेरे साथ बात कीजिएगा। आप बात करें उनकी टेक्नोलॉजी की, आप बात करें उनके आ, आ, अपना स्टेब्लिश होने की, सर वो हमसे बीस से तीस से पचास साल आगे जा चुका है। वहाँ
सर, अभी वो पचास साल अभी हमसे आगे है, जब हम उनके बराबर पहुंचेंगे पचास साल बाद वो तब कहाँ जाएंगे?
सर वो वहाँ चले जाएंगे कि हम लोगों को घुटने टेकने पड़ जाएंगे कि सर प्लीज़ हमें अपनी जो है ना गुलामी में तस्लीम कर लिया जाए।
सर कहीं ना कहीं आपको ये नहीं लगता कि हमें आज तक दुश्मनी बेचकर ये हमारे हालात हुए हैं, सिर्फ कश्मीर के नाम पर हमें लूटा गया, चलता रहेगा?
सर आ, कश्मीर की बात करें, pakistan जब बना ना तो हमारे बड़ों ने कुर्बानियाँ दी थी, ठीक है, उन्होंने अपने आप की अपनी जान माल सब कुछ जो है ना वो ख़त्म किया, फिर जाके pakistan बचा। जनाब हम किसी किसी सूरत में सर हम अपने असासे, हम अपनी दौलत, हम अपने निज़ाम वो बाहर बैंक में रख के हम कहें कि जनाब हम कश्मीर बचा लें। ओ भैया पहले pakistan बचाओ। pakistan का मतलब है अपनी आवाम को बचाओ। आप pakistan pakistan कर रहे हो, what is this pakistan? क्या है pakistan? pakistan ये है, ये देखें ज़रा, मेरा आप अगर कैमरा है तो इधर करें, इन पाकिस्तानियों को देखें, इनको बचाना है हमें, pakistan को नहीं बचाना, इनको बचाना है। जिस दिन हमने इनको बचा लिया समझ लो pakistan खुद ब खुद बच जाएगा और burj khalifa क्या पूरी दुनिया में pakistan का झंडा लहराएगा। ये मेरा ईमान है। लेकिन सिपा सलार से फिर रिक्वेस्ट करूंगा, प्लीज़ pakistan को बचाना है तो इनको बचा लो, नहीं तो ये नशे में चले जाएंगे, ये किसी की गुलामी में चले जाएंगे। pakistan से ये भागने की कोशिश कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं? सर मेरा बच्चा भूखा बैठा है, मुझसे ये बर्दाश्त नहीं होगा, मुझे गुलामी कबूल है, मुझे डॉगी बनना कबूल है, उनके लिए उनकी सफाइयाँ करना कबूल है, लेकिन मुझे ये बेरोज़गारी नहीं चाहिए। सर मैं इतनी मेहनत भी करूं फिर भी मुझे कुछ ना मिले तो मुझे समझ सब।
सर आपने कभी ये सर्च किया कि ये pakistan के हालात किस तरह से पैदा हुए हैं, क्यों पैदा हुए हैं? कभी आपने सर्च करने की कोशिश की?
आ, सर pakistan के हालात सिर्फ मैं, मेरा इतना तजुर्बा तो नहीं है, लेकिन जो नज़र आ रहा है ना वो इसलिए नज़र आ रहा है कि जनाब कि हम लोग अपनी जेबें जो है ना वो जब तक भरनी नहीं छोड़ेंगे, अपने pakistan के लिए कुछ नहीं करेंगे।
मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहूँगा, हमने india के साथ दुश्मनी बेची अभी, सिर्फ हमारे अवाम को दुश्मनी बेचकर बेवकूफ़ बनाया गया। मैं बताऊं, चार जंगें लड़ी हैं, सबसे ज़्यादा नुकसान किसको उठाना पड़ा?
सर pakistan को और pakistan की आवाम को। मुझे ये बताएं आप, india के साथ आप जंग की बात कर रहे हैं, पिछ एक साल में 18 अटैक वो आपके ऊपर कर देता है, आप फिर उसमें एक हेडलाइन चला देते हैं कि अब के बार तुमने किया तो हम आपको नहीं छोड़ेंगे। अरे भाई कर दे, हम तुम्हारे साथ हैं। मैं अपनी फ़ौज को ये कहना चाहता हूँ, अगर वो चाहे तो हमारी ये जो अवाम इस वक्त खड़ी है, अगर pakistan के लिए वो लड़ना चाहे तो हम अब लड़ने को तैयार हैं। जब हम यहाँ से चले गए फिर हम उनके गुलाम हो जाएंगे।
सर अब अब लड़ना नहीं है सर, अब हमने हमने लड़ना नहीं, अब सर हमने पीस कायम करनी है।
हाँ।
सर इसी जज्बात की वजह से आज हम रोड पर आए हुए हैं। आज जो आपने जितने जितने पंद्रह मिनट की यहाँ पर तकरीर की, सिर्फ इसका नतीजा ये निकलता है सर हमें सिर्फ जज्बाती बनाकर लड़ाया गया। सर यकीन करें, अगर आज हम पीस की बात करें, हम कहें कि कश्मीर का मसला हम हल करते हैं, हमें दुश्मनी बेची गई है, india को हमारे अगेंस्ट किया जाता है और सिर्फ बेचा जाता है और वोट खरीदे जाते हैं और फिर वही सर्कल चलता है जो कि हमें पैंसठ पचहत्तर सालों से चलता हुआ आ रहा है। सर हमें होश के नाखून लेने की ज़रूरत है। अभी हमें दुश्मन को भी पहचानना और दोस्त को भी पहचानना, और जो दुश्मनी जो हम करते आ रहे हैं सर, ये नए साल से हम शुरुआत करें कि पीस से हम india को भी मैसेज दें कि भाई कोई दुश्मनी नहीं, आओ भाईचारा पैदा करते हैं, आओ जंग करते हैं टेक्नोलॉजी में, आओ जंग करते हैं education में, कौन ज़्यादा आगे जाता है, इसकी ज़रूरत है या नहीं है बताएं मुझे।
आ, सर बिल्कुल आपने बड़ी खूबसूरत बात की कि जनाब हमारा उनके साथ आप जिस तरह मर्जी कंपैरिजन कर लें, सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि हमने उनके साथ जंग कैसे लड़ेंगे कि जब मेरे बच्चे भूखे होंगे, सब हमारे रोज़ बेरोज़गारी होगी, जब हमारे बिल।